Hello everyone, welcome back to my channel innovation skills India. दोस्तों, आज मैं फिर से english शॉर्ट स्टोरी लेकर के उपस्थित हूँ। इस प्रकार के डेली english story से आप अपने english लैंग्वेज को सुधार सकते हैं, कम्युनिकेशन स्किल्स को इम्प्रूव कर सकते हैं। So without waste your time, let's get start the video and let's see what's in the story. So इस स्टोरी का टाइटल ये है the fox and the grapes, ठीक है, लोमड़ी और अंगूर। ये बेसिकली स्टोरी का टाइटल है, शीर्षक है। आइए देखते हैं, एक एक चीज़ों को english और हिंदी दोनों लैंग्वेज में समझते हैं। वन आफ्टरनून, एक दोपहर, ए फॉक्स वाज वॉकिंग, एक लोमड़ी गुजर रही थी, ठीक है, थ्रू द फॉरेस्ट, ठीक है, जंगल से होकर। एक दोपहर एक लोमड़ी जंगल से होकर गुजर रही थी। And spotted a bunch of grapes, ठीक है, स्पॉटेड मतलब क्या होता है कि देखा, ठीक है, ए बंच ऑफ grapes यानी कि अंगूर के गुच्छे को, ठीक है, बंच मतलब होता है गुच्छा, grapes मतलब अंगूर, यानी कि और उसने देखा और देखा बंच ऑफ grapes यानी कि अंगूर के गुच्छे को, hanging from a lofty lofty branch, ठीक है। देखिए लॉफ्टी ब्रांच का मतलब होता है कि, कि ऊंची शाखा, ठीक है, ऊंची शाखा से लटकते हुए, ठीक है, यानी कि ऊंची शाखा से लटकते हुए अंगूर की गुच्छे को देखा। Okay, just the things, just the things बस चीज़, ठीक है, जस्ट द थिंग्स बस चीज़, टू क्वेंच माई थर्स्ट, ठीक है, T H I R S T thirst का मतलब होता है प्यास, यानी कि माई थर्स्ट मेरे प्यास, क्वेंच का मतलब होता है बुझाना, ठीक है, यानी कि मेरे प्यास बुझाने की चीज़, ठीक है, बस मेरे प्यास बुझाने की चीज़, सेड द फॉक्स, लोमड़ी ने कही। Okay, taking a few step back, यानी कि कुछ कदम पीछे हटकर, ठीक है, कुछ कदम पीछे हटकर, द फॉक्स जम्प्ड, लोमड़ी ने जंप की मतलब कूदी, and just missed the hanging grapes, ठीक है, और लटकते हुए अंगूर से वो चुक गई, ठीक है, लटकते हुए अंगूर से वह चुक गई। अगेन फिर से the fox took a few place back, ठीक है, फिर से लोमड़ी कुछ जो है जगह पीछे पीछे आई, ठीक है, कुछ जगह पीछे हटी, and try to reach them, और उन तक पहुंचने की कोशिश की, ठीक है, एंड ट्राइड कोशिश की, टू रीच पहुंचने के लिए, देम मतलब उनके पास, ठीक है, यानी कि उन तक पहुंचने की कोशिश की, बट स्टिल फेल्ड, परंतु अब भी क्या हो रही, असफल रही, ठीक है, परंतु अब भी असफल थी, ठीक है, असफल थी। शॉर्ट स्टोरीज क्या है कि लघु कथाएं, ठीक है, लघु कथाएं। फाइनली अंततः, फाइनली का मतलब होता है अंततः, गिविंग अप, गिविंग अप का मतलब होता है कि हार मानकर, ठीक है, छोड़कर या फिर हार मानकर, द फॉक्स टर्न अप, लोमड़ी ने उठाया, हिज नोज अपनी नाक, एंड सैड और कही, ठीक है। The fox turn up his nose and said, लोमड़ी ने अपनी नाक ऊपर उठाया और कही, ठीक है, उठाई और कही, they are probably sour anyway, ठीक है। देखिए प्रोबेबली का मतलब है शायद और सॉर का मतलब होता है आ, खट्टे, ठीक है, खट्टे पदार्थ है। और एनीवे मतलब क्या होता है कि वैसे भी, ठीक है, यानी कि दे आर प्रोबेबली वे शायद खट्टे होंगे वैसे भी, ठीक है, वे शायद खट्टे, वे शायद खट्टे हैं वैसे भी। देन यानी कि फिर ही वॉक्ड अवे, ठीक है, फिर वह वहाँ से चली गई, ठीक है, फिर वह वहाँ से, फिर वह चली गई। मोरल क्या है कि इस स्टोरी का कि इट्स इजी टू डिस्पायर, ठीक है, यह आसान है, डिस्पायर का मतलब है कि तिरस्कार करना, ओके, यानी कि इट्स डी इजी, यह आसान है टू डिस्पायर तिरस्कृत करना, what what you can't have, ठीक है, जो आपके पास नहीं है, okay, what you can't have, जो आपके पास नहीं है, इट्स इजी टू डिस्पायर, इसे तिरस्कृत करना आसान होता है, ठीक है। Let's see again what's in the story. A note about the story, ठीक है, यानी कि कहानी के बारे में एक नोट। अब कहानी के बारे में एक नोट क्या है वो चीज़ें बतलाई गई है, ओके। हाँ, the fox and the grapes, यानी कि लोमड़ी और अंगूर जो कहानी है, the fox and the grapes is often cited. देखिए ऑफन का मतलब होता है आपका अक्सर, साइटेड मतलब क्या होता है कि उद्धृत, ठीक है, उद्धृत करना, यानी कि अक्सर उद्धृत करती है एज एन एग्जाम्पल, मतलब एग्जाम्पल के रूप में फॉर कॉग्निटिव डिसोनेंस, ठीक है, यानी कि संज्ञानात्मक असंगति, ठीक है, कॉग्निटिव डिसोनेंस का मतलब होता है असंग सॉरी संज्ञानात्मक असंगति, यानी कि जो the fox and grapes जो स्टोरी है, कहानी है, वो हमेशा, ऑफन का मतलब क्या होता है, अक्सर, हमेशा, ठीक है, यानी कि अक्सर संज्ञानात्मक असंगति की एग्जाम्पल के रूप में, उदाहरण के रूप में क्या करती है, उद्धृत किया जाता है, ठीक है, साइटेड मतलब उद्धृत किया जाता है। The discomfortable people's experience when, ठीक है, लोगों को असुविधा तब होती है, ठीक है, the comfortable people's experience when, ठीक है, मतलब लोगों को असुविधा एक्सपीरियंस वेन तब होती है, their beliefs action are the are at odds with other beliefs और एक्शन, ठीक है, यानी कि लोगों को असुविधा जो है तब होती है जब उनका, ठीक है, when there, जब उनका विश्वास और क्रिया, ठीक है, जब उनका विश्वास और कार्य ओड्स होते हैं। ओड्स का मतलब क्या आता है कि विषम, ठीक है, विषम होता है, यानी कि भिन्न, विषम कहिए या फिर भिन्न कहिए, ओड्स का मतलब विषम भिन्न होता है। जब उनका कार्य और विश्वास जो है भिन्न होता है with other beliefs and action, ठीक है, यानी कि दूसरे विश्वास और क्रिया से, ठीक है।
इन द स्टोरी, कहानी में, the fox see some grapes on a vine, ठीक है, इस कहानी में, ऑन इन द स्टोरी, इस कहानी में लोमड़ी देखती है सम ग्रेप्स, कुछ अंगूर, ऑन ए वेन, बेल पर, ठीक है, बेल पर कुछ अंगूर देखती है लोमड़ी, and wants to eat them, ठीक है, और चाहती है टू ईट देम, उनको खाना, ठीक है, और उनको खाना चाहती है। He tries to jump up, ठीक है, वह ऊपर जो है कूदने, वह कोशिश करती है कूदने की, ठीक है, ही ट्राइज, वह कोशिश करती है टू जंप अप, कूदने की, बट कांट रीच देम, ठीक है, परंतु उन तक नहीं पहुँच पाती, लेकिन उन तक नहीं पहुँच पाती, because they are too high, ठीक है, क्योंकि वे बहुत जो है टू हाई मतलब बहुत ऊँची है। ओके, व्हेन ही रियलाइज्ड, जब उसे एहसास हुआ, he will not be able to eat any grapes, ठीक है, कि वह किसी जो है किसी अंगूर को नहीं खा सकेगी, ठीक है, यानी कि नॉट एबल टू बी मतलब उस योग्य नहीं है, ठीक है। व्हेन ही रियलाइज, जब उसे एहसास हुआ, he will not be able, वह नहीं खा पाएगी या फिर नहीं सकेगी, टू ईट मतलब खाना, एनी ग्रेप्स कोई अंगूर, ठीक है, वो किसी अंगूर को खाने के जो है खाने में सक्षम नहीं होंगी, जब उसे एहसास हुआ। द फॉक्स बिकेम्स, लोमड़ी जो है, द फॉक्स बिकेम्स डिसडेनफुल, लोमड़ी जो क्या हो गई, तिरस, तिस, तिरस्कृत हो गई, ठीक है, उच्चारण करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रही थी, मतलब पुरस्कृत और तिरस्कृत तो आप जानते ही हैं, तो वो तिरस्कृत हो गए, डिसडेनफुल का मतलब होता है तिरस्कृत, ठीक है। द फॉक्स बिकम्स डिसडेनफुल यानी कि लोमड़ी तिरस्कृत हो गई। ही टेल्स हिमसेल्फ, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे ही और यहाँ पे हिमसेल्फ है। देखिए माई सेल्फ हो, आवर सेल्फ हो, योर सेल्फ हो, या फिर हिम सेल्फ हो, हर सेल्फ हो, इन सब का मतलब होता है आपका अपने आप से या फिर खुद से, ठीक है, अपने आप से या फिर खुद से। यानी कि ही टेल्स हिमसेल्फ, वह कहती है अपने आप से, ठीक है, लोमड़ी जो है अपने आप से कहती है डैट कि दोज ग्रेप्स वेयर शॉवर, ठीक है, कि वे दोज मतलब क्या होते हैं, वे ग्रेप्स अंगूर, वेयर सॉर मतलब आ, खट्टे थे, ठीक है, दोज ग्रेप्स वेयर सॉर, वे अंगूर खट्टे थे, and not worthy of desire anyway, ठीक है, और वैसे भी इच्छा, वैसे भी कोई इच्छा नहीं थी, ठीक है, not worthy, worthy of desire anyway, और वैसे भी कोई इच्छा नहीं थी, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, psychologist and teachers Leon Festinger pointed out in 1957, ठीक है, साइकोलॉजिस्ट यानी कि होता है आपका मनोवैज्ञानिक एंड टीचर मतलब शिक्षक, ठीक है। मनोवैज्ञानिक और शिक्षक लियोन फेस्टिंगर जो है पॉइंट आउट किया, पॉइंट आउट का मतलब होता है यानी कि बताया, ठीक है, बताया इन 1950 यानी कि उन्नीस सौ सत्तावन में, ठीक है, नाइनटीन उन्नीस सौ सत्तावन में बताया था, ठीक है, बताया डैट की ऑफन मतलब अक्सर, बताया कि अक्सर peoples hold two conflict belief, ठीक है, लोग जो है दो विरोधी विश्वास को करते हैं, ठीक है, लोग दो विरोधी विश्वास को करते हैं और they believe on one thing, ठीक है, या वे एक चीज़ों पर विश्वास करते हैं, ठीक है, या तो वे एक चीज़ों पर विश्वास करते हैं, बट डू समथिंग, परंतु वे कुछ ऐसा करते हैं, बट डू समथिंग परंतु वे कुछ ऐसा करते हैं that is against that belief, ठीक है, जो विश्वास के खिलाफ होती है। अगेंस्ट का मतलब क्या होता है कि खिलाफ, विरुद्ध, बिलीफ मतलब विश्वास जानते हैं, जो विश्वास के खिलाफ जो है होती है, कुछ ऐसा कर देते हैं जो विश्वास के खिलाफ होती है, ठीक है। Let's see again, the resulting cognitive dissonance is psychologically distressful. ध्यान दीजिएगा, the resulting cognitive dissonance is psychologically distressful, यानी कि परिणामी संज्ञानात्मक असंगति, ठीक है, परिणामी संज्ञानात्मक असंगति मनोवैज्ञानिक रूप से, ठीक है, डिस्ट्रेसफुल है। डिस्ट्रेसफुल मतलब क्या होता है कि कष्टकारी है, ठीक है, परिणामी संज्ञानात्मक असंगति मनोवैज्ञानिक रूप से कष्टकारी है। एंड वी ऑफन, और हम अक्सर, ठीक है, एंड वी ऑफन और हम अक्सर ट्राई टू एलिवेट मतलब कम करने की कोशिश करते हैं, ट्राई टू एलिवेट कम करने की कोशिश करते हैं, इट बाई इसे बाय जस्टिफाइंग आवर एक्शंस और चेंजिंग आवर बिलीफ्स, ठीक है, यानी कि जस्टिफाइंग आवर एक्शंस अपने कार्य को उचित ठहरा कर, ठीक है, जस्टिफाइंग आवर एक्शन अपने कार्य को उचित ठहरा कर या चेंजिंग आवर बिलीफ्स या अपने विश्वास को बदल कर, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, अपने विश्वासों को बदल कर या फिर अपने कार्य को उचित ठहरा कर ट्राई टू एलिवेट मतलब कम करने की कोशिश करते हैं अक्सर हम, ओके। आइदर वे किसी भी तरह से, ओके, आइदर वे किसी भी तरह से, the goal is to get our beliefs and actions in line with each other, ठीक है, किसी भी तरह से लक्ष्य हमारे विश्वासों और कार्यों को एक दूसरे के बीच बनाने हैं, ठीक है, एक दूसरे के बनाने हैं। तो दोस्तों मैं ऐसा करता हूँ कि ये मेरे द्वारा प्रस्तुत शॉर्ट english story ये आपको पसंद आई होंगी और कहीं ना कहीं आपको english लैंग्वेज को सुधारने में हेल्प मिली होगी। सो मिलते हैं ऐसे ही शानदार english story के साथ, तब तक रखिए अपना ख्याल, बहुत सारा प्यार, धन्यवाद, thank you so much, love you guys.